नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मैं आपके समक्ष मुन्ना कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो ये इतिहास का जो हिस्ट्री का आपका है, ट्वेल्थ class का है, ये 2015 के क्वेश्चन पूछे गए हैं previous paper. तो 2009 से पढ़ते आ रहे हैं, 2009 का पेपर नहीं देखें, 2010, 2011, 2012, 2014, 2015 वह 2015 का पेपर है। ये पूरे पेपर को आप देख लेने के बाद आपके अंदर एक समझ बनेगी और यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। पूरे क्वेश्चन को आप भली भांति देखिए और समझने का प्रयास कीजिए और यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आपके नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो इस जो व्यक्ति देख लेता है इससे फ़ायदे ये होंगे कि आपके इससे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। तो लास्ट तक बने रहें और अभी आ गए हैं वीडियो को तो पूरा देख के जाइए, ऐसे जानने से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो जो मेहनत करता है वही आगे बढ़ता है। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे कि सिन्धु घाटी सभ्यता के विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ मिले हैं। विशाल, ठीक है, विशाल स्नानागार की बात करें तो स्नानागार के अवशेष मिले हैं जो मोहनजोदड़ो से मिले हैं। जबकि कालीबंगा की बात करेंगे तो कालीबंगा से जो है यह राजस्थान में है, काली रंग की चूड़ियाँ मिली है। जबकि लोथल से बात करेंगे तो ये यहाँ से बंदरगाह मिले हैं जो गुजरात में पड़ता है, जिसे गोदावरी के नाम से जाना जाता है। और हड़प्पा की बात करेंगे तो यहाँ पर विशाल स्नानागार मिले हैं और यहाँ मोहनजोदड़ो में, ठीक है। जबकि यहाँ पर विशाल अन्नागार मिले हैं, अन्नागार, अन्नागार पूछेगा कि विशाल अन्नागार कहाँ से मिले हैं तो वह हड़प्पा से हो जाएगा, और विशाल स्नानागार कहेगा तो वह मोहनजोदड़ो से हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका जो ब होगा वह राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है इसको हम देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करते हैं। आगे क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि पुराण की संख्या होती है, भाई पुराणों की संख्या कितनी होती है तो वह 18 पुराणों की संख्या होती है, आप भली बात ही जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, तीसरा क्वेश्चन लिखा है कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा था। तो महावीर की बात करें तो महावीर जो थे 24वें तीर्थंकर थे। पार्श्वनाथ की बात करें तो ये 23वें तीर्थंकर थे। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे, दूसरे तीर्थंकर जो थे अजितनाथ थे, तीसरे तीर्थंकर जो थे संभवनाथ थे, ठीक है। तीर्थंकर का मतलब होता है संस्थापक, ठीक है। और इसने क्या किया था, पार्श्वनाथ जो थे 23वें तीर्थंकर थे, उन्होंने 4 शिक्षाएं दी थी। कितनी शिक्षाएं? 4 शिक्षाएं। लेकिन पांचवा जो शिक्षा दी थी वह महावीर स्वामी ने दिया था, जो ब्रह्मचर्य कहा गया। तो वही क्वेश्चन बोल रहा है कि महावीर स्वामी ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया नया सिद्धांत क्या जोड़ा था, तो वह जोड़ा था ब्रह्मचर्य का, यानी ऑप्शन नंबर ब जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, ब को यहाँ पर लगा लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर की बात करेंगे। चौथा क्वेश्चन क्या है कि प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी। तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना मैंने बताया था कि हर्ष, अ, हरिसेन ने की थी। किसने की थी? हरिसेन ने प्रयाग, ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना की है और इनके बारे में हम लोग भली भांति जानते हैं। जबकि कालिदास की बात करेंगे तो कालिदास दास जो थे वह चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे, भली भांति आपको जानने, जान रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन पांचवा क्वेश्चन कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? अर्थशास्त्र पुस्तक का नाम है, उनके लेखक कौन थे, इनकी बातें पूछी जा रही है। तो अर्थशास्त्र के लेखक जो हैं वह है कौटिल्य, जिसे विष्णुगुप्त या चाणक्य के रूप में जाना जाता है। जबकि वाल्मीकि की बात करें, ठीक है, वाल्मीकि जो है रामायण, रामायण पुस्तक लिखे हैं, जबकि वेद व्यास की बात करेंगे तो महाभारत लिखे हैं। और महाभारत और रामायण जो है कौन सी भाषा में है, तो संस्कृत भाषा में है। इन बातों को भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि चौथी बौद्ध संगति, चौथी बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई थी? तो बौद्ध संगति की बात करेंगे तो बौद्ध, बौद्ध धर्म के संस्थापक जो थे गौतम बुद्ध थे, उनके अन्य नाम थे तथागत के नाम से जाना जाता था, ठीक है, तथागत के ना-, नाम से जाना जाता था, शाक्य मुनि के नाम से जाना जाता है, एशिया ऑफ लाइट के नाम से किसे जाना जाता है? गौतम बुद्ध की, ठीक है। गौतम बुद्ध का जन्म जो होता है वह होता है लुम्बिनी में। कहाँ होता है? लुम्बिनी में जो होता है उनका जन्म होता है। जबकि बात करेंगे, जबकि बात करेंगे कि लुम्बिनी में उनका क्या होता है, जन्म होता है। और वह क्या करते हैं कि उन्हें ज्ञान की प्राप्ति, ठीक है, बोध गया में होता है और पीपल वृक्ष के नीचे होता है। इन बात को ध्यान रखेंगे। और आगे चलकर इसमें चार बौद्ध संगतियाँ बुलाई जाती है और चौथी बौद्ध संगतियाँ जो हुई थी वह कनिष्क के समय हुई थी, जबकि पहली बौद्ध संगति आजाद शत्रु के समय हुई थी और द्वितीय बौद्ध संगति जो थी कालाशोक के समय होती है और तीसरी बौद्ध संगति जो हुई थी वह अशोक के समय हुई थी। तो चौथी बौद्ध संगति किसके समय हुई थी? कनिष्क के समय हुई थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो वसुमित्र थे। पहले के कौन थे? तो महाकश्यप थे, ठीक है, इनको भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सातवां क्वेश्चन क्या है कि वज्जी को सामाजिक ग्रंथ में कहा गया है। वज्जी जो है, वज्जी को क्या कहा गया है सामाजिक ग्रंथ में? गण, गणसंघ कहा गया है, गणतंत्र कहा गया है, राजतंत्र कहा गया है। तो ये तीनों बातें कही गई है। और वज्जी जो होती लिच्छवी की लिच्छवी की जो राजधानी वज्जी जो थी आठ समूहों में यह विभाजित था। इन बातों पर ध्यान रखेंगे तो ऑप्शन आपका जो है द राइट हो जाएगा, द आपका राइट हो जाएगा, यानी तीनों से संबंधित थी। यहाँ पर आठवां क्वेश्चन लिखा है कि जनपद शब्द का शाब्दिक अर्थ है। जो जनपद है, जैसे आप जाने होंगे कि जन होता था, जन से जनपद का निर्माण हुआ और जनपद से महाजनपद का निर्माण हुआ और महाजनपद सोलह महाजनपदों का उल्लेख अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र से मिलता है। अंगुत्तर निकाय बौद्ध ग्रंथ ग्रंथ है और भगवती सूत्र जो है वह जैन धर्म, जैन ग्रंथ है। इनसे सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। तो यहाँ जनपद का शाब्दिक अर्थ पूछ रहा है, तो जहाँ लोग अपना घर बनाते थे वही ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। जहाँ लोग अपना घर बनाते थे वही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नौवा क्वेश्चन में लिखा है कि पंच चिन्ह वाले सिक्के बने होते थे। जो पंचशील के सिक्के होते थे वह सोना, सोना और चांदी दोनों के बने होते थे। तो आपका देखिए ब और अ, ठीक है, सोना और चांदी यहाँ पर देखिए बढ़िया से देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर चांदी, चांदी और तांबे, ठीक है, दोनों के बने होते थे, सोना के नहीं बने होते थे। तो आपका जो है द आपका आंसर जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, यानी दोनों हो जाएंगे। ठीक है, सोना का नहीं सिक्के बने थे, चांदी का सिक्का बना था और तांबे के सिक्के बने थे पंच चिन्ह वाले में। ठीक है, ऑप्शन आपका द जो होगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि कालीबंगा स्थित है। मैंने कई पहले ही बारे में बताया था कि कालीबंगा जो है वह राजस्थान में स्थित है, जबकि सिंधु में बात करेंगे तो मोहनजोदड़ो हड़प्पा सिंधु में है और पंजाब के क्षेत्र में है, और बंगाल के क्षेत्र में कोई सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल मिले ही नहीं है। इन बातों को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है इनको देख लेते हैं। ठीक है, लिखा है कि अशोक, अशोक द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का कहाँ प्रचलन नहीं हुआ। यानी कहने का मतलब यह है कि अशोक द्वारा जो प्रचलित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित नहीं हुआ, यानी अशोक ने किस जगह बौद्ध धर्म का प्रचार नहीं किया था। तो आप जानते हैं कि सीरिया के राजा के पास करबे किए थे, श्रीलंका के पास किए किए थे, जापान विदा करबे किए थे, श्रीलंका अपने महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को विदा किए थे, जबकि ब्रिटेन कहीं प्रमाण नहीं मिलता है तो नहीं किए थे। तो ये ऑप्शन आपका ब जो हो जाएगा वह राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका ब। कहने का मतलब कि अशोक जो है सीरिया में करते हैं, श्रीलंका में करते हैं, जापान में करते हैं, लेकिन ब्रिटेन बौद्ध धर्म का प्रचार नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नहीं का नहीं पूछा है तो यही हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन लिखा है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना, स्थापना की गई थी। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी भैया? तो बिंबिसार ने क्या किया था, कि अजातशत्रु ने किया था, या मुंडक द्वारा किया गया था? नहीं, यह उदयन द्वारा किया गया था, जो अजातशत्रु का पुत्र था उदयन। ठीक है, अजातशत्रु का पुत्र कौन था? उदयन। उसी ने ही पाटलिपुत्र नगर की स्थापना करते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था। भारत का अंतिम मुगल शासक बात करेंगे तो हमने पहली बार जाना था कि, कि जो पानीपत का प्रथम युद्ध होता है 1526 ईस्वी में, तो बाबर यानी मुगल वंश की स्थापना होती है और उसका संस्थापक बाबर को माना जाता है। अंतिम जो था बहादुर शाह जफर था, जिसे बहादुर द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है, बहादुर द्वितीय के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। तो ऑप्शन आपका स जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। औरंगजेब की बात करें तो औरंगजेब की मृत्यु जो हुई थी 1707 ईस्वी में हुई थी और दक्षिण अभियान के घूमते समय दक्षिण में जब गया होता तो वहीं पर उसकी मृत्यु हो जाती है। इन बातों को भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि लिखा है कि तलवड़ी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था। दो तलवड़ी, तलवड़ी की बात करेंगे, तलवंडी की, ठीक है, तलवड़ी नहीं लिखा है, तलवंडी लिखा है। तलवंडी जो है पाकिस्तान में आज के डेट में पड़ता है, पाकिस्तान में, और वहाँ उनका जन्म हुआ था प्रसिद्ध संत का, उसका जिनका नाम था गुरु नानक, ठीक है। तलवंडी जो है पाकिस्तान में है और गुरु नानक का वहीं पर जन्म हुआ था, तो गुरु नानक से संबंधित है। जबकि मीराबाई की बात करेंगे तो राजस्थान से में इनका जन्म हुआ था। रविदास की बात करेंगे और कबीर की बात करेंगे तो ये आपके बनारस में, यूपी के क्षेत्र में इनका जन्म हुआ था। यहाँ पर बात क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अकबर का रक्षक कौन था। याद रखेंगे कि अकबर का रक्षक जो होगा, होगा वह बैरम खां था। कौन था? बैरम खां। याद रखेंगे, फौजी, फौजी नहीं था, मुनि, मुनीम खां नहीं था, अब्दुल रहीम नहीं था, वह कौन था? बैरम खां दो था, इनके संरक्षण, संरक्षण में था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि आईने ए अकबरी, आईने ए अकबरी किसने लिखी है, लिखा है? आईने ए अकबरी जो है पुस्तक का नाम है, इसको लिखने वाले थे अबुल फजल, ठीक है। कौन लिखने वाले थे? अबुल फजल ने आईने अकबरी पुस्तक को लिखी है। याद रखेंगे आईने अकबरी, आईने अकबरी कौन किसने लिखा है? आईने अकबरी पुस्तक का नाम है, इसको लिखने वाले अबुल फजल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने किया था? यानी सबसे पहले तंबाकू का सेवन किस शासक ने किया था? तो वह अकबर जो था, जो तंबाकू का सेवन करता है और उसे चालू कर देता है। जबकि जहांगीर की बात करेंगे तो जहांगीर ने क्या किया था? तंबाकू सेवन को बंद कर दिया था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मुगल काल में किसने तंबाकू को बंद कर दिया था, तो जहांगीर ने। शुरू किसने किया था? तो अकबर ने। इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? औरंगजेब जो था, हम लोग जानते हैं कि 1707 ईस्वी में अभी हमने बताया था इनकी मृत्यु हो जाती है और कहाँ मर जाता है, तो जब दक्षिण गया था, दक्षिण का अभियान जब गया था, दक्षिण में जब शिवाजी और शिवाजी के विरोध में गया था दक्षिण की ओर, तो उधर ही उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ऑप्शन आपका अ जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। कोई दिक्कत? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अलबरूनी की बात करेंगे तो आप लोग भली भांति जानते हैं कि भारत में तीन लुटेरे आते हैं, एक आते हैं मोहम्मद, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गजनवी और मोहम्मद गोरी, जिसमें मोहम्मद गोरी के समय ही, मोहम्मद, मोहम्मद गजनवी के समय, मोहम्मद गोरी के समय नहीं, मोहम्मद गजनवी के समय वह क्या होता है, अलबरूनी भारत आता है। तो मोहम्मद गजनवी आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी सौ ऑप्शन राइट होगा। और मोहम्मद गजनवी ने भारत पर कितना बार आक्रमण किया था? तो सत्रह बार आक्रमण किया था, ये भी बात को ध्यान रखेंगे। और जिसमें दस सौ पच्चीस का आक्रमण जो होता है सोमनाथ मंदिर पर किया था, यह भी याद को रख रखेंगे कि सोमनाथ मंदिर पर किसने आक्रमण किया था, तो गजनवी ने। किसने? गजनवी ने। आपका सौ आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। और मोहम्मद गोरी की बात करेंगे तो मोहम्मद गोरी जो था, मोहम्मद गोरी जो था भारत में दो पांच युद्ध लड़े गए थे, जिसमें दो ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ग्यारह सौ इक्यानवे का पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच होता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीत जाता है और मोहम्मद गोरी हार जाता है। उसके बाद ग्यारह सौ, ग्यारह सौ बानवे में होता है, जिसमें मोहम्मद गोरी क्या होता है, जीत जाता है, पृथ्वीराज चौहान हो जाता, पृथ्वीराज चौहान क्या हो जाता है, हार जाता है। यहाँ तक कोई दिक्कत है? जल्दी बोल रहे हैं, फास्ट बोल रहे हैं तो ज़रूर कमेंट करें। जल्दी अगर फास्ट बोल रहे हैं तो ज़रूर कमेंट करें मेरे दोस्त, और बताएं कि कैसा लग रहा है आपको वीडियो। आप यहाँ तक देख लिए तो थोड़ा सा और है, थोड़ा सा मेहनत कीजिए, आपके बढ़िया से क्वेश्चन लड़ेंगे ही लड़ेंगे, इस बात को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, बीसवा, इब्नी बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस विवरण लिखा था, यानी कौन सी भाषा में जो है इब्नी बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस, किस में लिखा था? तो यह बात को ध्यान रखेंगे, क्या अरबी में लिखा था, क्या अंग्रेजी में लिखा था, क्या उर्दू में लिखा था, क्या फारसी में लिखा था। ठीक है, तो इसमें सस्पेशन है, लेकिन आप एनसीईआरटी बुक लिखा के देखिएगा तो फारसी और अरबी दोनों में लिखे थे, लेकिन आपके किताब में जो दिया है अरबी भाषा दी है, तो ऑप्शन आपको एक पर टिक करेंगे। लेकिन कुतुबु, इब्नू बतूता जो था दोनों भाषा में इसके जो पुस्तक है लिखे गए हैं। ठीक है, रेहला नामक पुस्तक लिखा है इब्नी बतूता ने, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से महिला संत कौन थी? तो मीराबाई, मीरा, मीराबाई भी महिला संत थी, आ, अंडाल, अंडाल भी ये महिला संत थी, और कारी, कारा इकल, कराइकल जो थी ये भी महिला संत थी। तो इनमें से सभी हो जाएगा, यानी तीनों क्या थी, संत थी। मीरा भी, अंडालिका और कराइकल जो थे ये तीनों महिला संत थी, तो ऑप्शन इनमें से सभी हो जाएगा, तीनों संत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि लिखा है कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो है आप भली भांति जाते हैं अजमेर, अजमेर जो है राजस्थान में पड़ता है, वहीं पर अढ़ाई दिन का झोपड़ा भी बनाया था। किसने बनाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन में लिखा है कि गो गोपुरम का संबंध है, गोपुरा का संबंध किससे भैया? व्यापार से है, नगर से है, गाय से है, मंदिर से है। तो हमने बताया था कि गोपुरम का संबंध जो है मंदिर से है, क्यों है वो हमने बताया है, तो आप देखिए वीडियो को पूरा, ठीक है। गोपुरम का संबंध मंदिर से है और ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित था? हम्पी जो थी वह विजयनगर साम्राज्य से संबंधित था। और आपका ना राइट हो जाएगा क्योंकि विजयनगर साम्राज्य की क्या थी? हम्पी जो थी राजधानी थी। इसमें याद को रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है कि अस्थाई बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? अंदवाई अस्थाई बंदोबस्त जो था, अस्थाई बंदोबस्त उसको लागू लागू जो किया गया था वह सबसे पहले बंगाल में किया गया था। किसके समय हुआ था? अस्थाई बंदोबस्त का मतलब होता है जो जमींदारी प्रथा होती थी, जो जमींदार लोगों से पैसा तहसील को अंग्रेज को दिया करते थे, तो जिसे अस्थाई बंदोबस्त किया कहा जाता है। और सबसे पहले बंगाल में लागू हुआ था। किसके समय हुआ था? तो ये तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुआ था, ठीक है। इस बात को याद रखेंगे। और सिविल सिविल जो सिविल जो है, सिविल के जनक भी इन्हें लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही माना जाता है। इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। ज़्यादा फास्ट बोल रहा हूँ तो आप कमेंट करें, यहाँ पर देख लें। बस आपके इसमें चालीस क्वेश्चन ही हैं, जल्दी जल्दी हम कर लेते हैं। लिखा है छब्बीस क्वेश्चन कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख नेता कौन था? तो प्रमुख नेता की बात करेंगे तो बिहार से वीर कुंवर सिंह थे, ठीक है, बिहार से वीर कुंवर सिंह थे, इन बातों पर ध्यान रखेंगे। बात करेंगे अगला कि संथाल विद्रोह का, संथाल विद्रोह का नेता, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो संथाल विद्रोह का नेता जो था सिद्धू था। कौन था? सिद्धू, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। कोई दिक्कत है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? तो आप भली भांति जानते हैं कि चंपारण सत्याग्रह जो हुआ था उन्नीस उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था बिहार के चंपारण में, और इसके अध्यक्ष जो थे महात्मा गांधी थे और विनोद कुमार जो शुक्ल थे, ठीक है, राजकुमार शुक्ल, विनोद कुमार शुक्ल नहीं, राजकुमार जो शुक्ल थे महात्मा गांधी को चंपारण बुलाए थे। कब? जब उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में जो हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना होती है, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में काशी काशी विश्वविद्यालय की स्थापना होती है जो बनारस में है। तो उसी समय क्या किया था भैया कि राजकुमार शुक्ल जो थे महात्मा गांधी को बुलावा दिए थे कि भैया आइए यहाँ पर, किसको? महात्मा गांधी को। यहाँ पर दिक्कत हो गई है, समस्या हो रही है, किसके लिए? नील की खेती के लिए, क्योंकि अंग्रेज कहते थे कि एक बीघा में तीन, तीन, तीन तीन कट्ठा जो भूमि है आपको नील की खेती करनी ही करनी है, जिसके लिए महात्मा गांधी ने क्या किया था? आंदोलन किया था, जिसे सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन आपका ब आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि दामनी ई को क्या था? दामनी एक, दामनी ई को कहेगा तो यह भूभाग से संबंधित था, इन बातों को ध्यान में रखेंगे। कर्नवालिस, कर्नवालिस कोड बना, कर्नवालिस कोड कब बना था? तो इस बात को ध्यान में रखेंगे, कर्नवालिस जो कोड बना था, ठीक है, तीस क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन को अगर ध्यान में रखेंगे, कर्नवालिस कोड जो है, ठीक है, <coughs> कर्नवालिस कोड जो बना था ये बना था आपका सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संतरा, संथाल विद्रोह हुआ था 1855 ईस्वी में संथाल विद्रोह हुआ था, इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब स्थानांतरित कर दी गई थी? यानी भारत की राजधानी जो कलकत्ता थी उसे दिल्ली कब स्थानांतरित कर दी गई थी? तो वह उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। याद रखेंगे, कोई दिक्कत है। यहाँ पर लिखे गई है कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब किया गया था? तो कभी-कभी 1914 देता है, कभी-कभी 1915 देता है। तो 1914 दिया है तो 1914 यानी अ को यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार कर लिया था? तो पुर्तगाली जो थे आप जानते हैं कि चौदह सौ अंठानवे में भारत आते हैं और वास्को डी गामा सबसे पहले आया था और भारत के, भारत के केरल, केरल के का, कालीकट बंदरगाह पर आया था। वहाँ का राजा कौन था? जोमरिन था, ठीक है। और, और सबसे पहले वायसराय जो आया था अल्मिंडा था, उसके बाद आया था अल्बुकर्क, और अल्बुकर्क ने ही 1510 ईस्वी में क्या किया था? गोवा पर अधिकार कर लिया था। किसको हराकर? आदिम शाह को हराकर गोवा पर अधिकार कर लिया था। इस बात को भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो वह थे सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। इसके पहली न्यायाधीश जो थी इम्पा इम्पा हेम्पे थी, इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन लिखा है कि छत्तीसवां क्वेश्चन की रेल, भारत में रेलवे की शुरुआत कब की गई थी? तो रेलवे की शुरुआत जो हुई थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी और इस समय जिसका शासनकाल था लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी के समय ही रेलवे की शुरुआत की गई थी। इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। बस थोड़ा सा ही क्वेश्चन बचा है, इसको हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतीसवां क्वेश्चन लिखा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब होती है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में होती है और यह भली भांति पढ़े हैं कि इसके अध्यक्ष जो थे, ठीक है, संस्थापक जो थे ए ओ ह्यूम थे और अध्यक्ष जो थे बंकिम चंद्र बनर्जी थे, ठीक है। और ये बम्बई में होती है, तेजपाल कॉलेज, तेजपाल गोकुलदास कॉलेज तो जा था, उसी में इसकी स्थापना होती है। यहाँ तक कोई दिक्कत है? इसमें जो लोग थे कुल बहत्तर लोग थे शामिल थे जब पहली बार हुई थी।
याद रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि स्वतंत्र स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो स्वतंत्र यानी भारत देश कब आज़ाद हुआ था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। बोले तो 15 अगस्त 1947 में भारत देश आज़ाद होता है, ठीक है। और इस समय गवर्नर जनरल जो थे सी राजगोपालचारी थे, ठीक है। आपका ऑप्शन जो है सौ जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष किन्हें माना जाता है? तो भीमराव अंबेडकर को। भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महू मध्य प्रदेश में इनका जन्म होता है और यह मार जाति से बिलोंग करते हैं। कौन सी जाति से? मार जाति से बिलोंग करते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? तो 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में इनका महू मध्य प्रदेश में जन्म हुआ था। इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, चालीसवां क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है। तो भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता है वह संविधान से निहित है। किससे निहित है? संविधान से। तो ऑप्शन आपका ब जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। तो आपको दोस्त कैसा लग रहा है इस वीडियो को आप ज़रूर कमेंट करें, बताएं कि नहीं अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है। मैं जल्दी जल्दी बोल दे रहा हूँ तो भी बताएं कि नहीं आप जल्दी जल्दी सर बोल रहे हैं, स्लोली स्लोली बोल लीजिए। तो स्लोली स्लोली में थोड़ा सा टाइम लगता है इसीलिए, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान में आप लोग रखेंगे दोस्त। फिर मिलेंगे, फिर अपने अगले वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार।